नमस्ते, आप सभी का मेरे चैनल में स्वागत है। मेरा नाम हर्षिका है। हमारे आज की न्यू पिक CARD READING है ANCESTOR MESSAGE पे कि आपके जो एंसेस्टर्स हैं यानी कि पितृ हैं वो आपको क्या संदेश देना चाहते हैं। सो, आप अपने एंसेस्टर्स के बारे में सोचिए, यानी कि आपके दादा दादी या आपके अगर आपके पेरेंट्स नहीं हैं तो उनके बारे में सोचिए, या जो भी आपके परिवार में जो लोग जा चुके हैं उनके बारे में पाँच मिनट सोचिए और उसके बाद आप इन तीनों में से एक ऑप्शन चुनिएगा। पहला जो ऑप्शन है वो है स्वास्तिक का और ये सिंबल है अबंडेंस का। दूसरा जो हमारा ऑप्शन है वो है राहु केतु का, जो नॉर्थ और साउथ नॉर्थ है। तीसरा हमारा नंबर है number sixty five, number sixty nine. So it's the number of union and balance. So आप अपने एंसेस्टर्स के बारे में पाँच मिनट सोचिए, ध्यान लगाइए, जो भी आप जिनकी भी मृत्यु हो चुकी है उन सब के बारे में सोचिए और इनमें से एक कार्ड, एक ऑप्शन आप चुनिए। सो, जिन्होंने पहले वाले को चुना है यानी कि स्वास्तिक को चुना है उनके लिए क्या ANCESTOR MESSAGE है। सो, जिन्होंने स्वास्तिक को चुना है उनके लिए ANCESTOR MESSAGE में सबसे पहला मैसेज आया है द कर्मा। सो, यहाँ पर एक फीमेल एंसेस्टर्स की तरफ से आपके लिए मैसेज है, जैसे कि आपको इस कार्ड के अंदर दिख रहा होगा एक आँख है जिसकी आँखों से आँसू आ रहे हैं और यहाँ पे औरतें खड़ी हुई हैं, दैट्स लाइक फीमेल एंसेस्टर्स। तो आपकी जो फैमिली है उसके जो फीमेल एंसेस्टर्स हैं उनकी जो चेन है वो काफ़ी दर्द भरी रही है, यानी कि आपकी जो नानी दादी हैं उन्होंने अपनी ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा झेला है, डोमेस्टिक वायलेंस झेला है, किसी तरीके के इलीगल अबॉर्शंस हुए हैं आपकी फैमिली में, या गर्ल चाइल्ड को मारा गया है और किसी तरीके का मैरिटल रेप हुआ है, या किसी तरीके को किसी को मतलब मारा पीटा गया है, किसी फीमेल को टॉर्चर किया है आपकी फैमिली में। तो ये आपका एंसेस्टर कर्मा है जो आपके ऊपर आया हुआ है। और आपकी जो फैमिली के जो फीमेल एंसेस्टर्स हैं वो इस टाइम पे काफ़ी लाइक, दर्द भरी हालत में हैं और उनका जो कर्मा है यानी कि उन्होंने अपनी ज़िंदगी में जो पेन या जो दर्द झेला है वो बायोलॉजिकल डीएनए यानी कि ब्लड लाइन के थ्रू आपके अंदर आया हुआ है और इसी की वजह से आपकी जो लव लाइफ है वो ब्लॉकेजेस पे जा रही है। तो यहाँ पे ट्विन फ्लेम एनर्जेटिक रिकॉन्सिलेशन का कार्ड है। यहाँ पर आपकी शादी नहीं हो पा रही है या फिर आपकी आपके डिवाइन पार्टनर से रियूनियन नहीं हो पा रही है, क्योंकि आपकी जो फीमेल एंसेस्टर्स हैं उन, उनका जो कर्मा है वो आपके ऊपर आया हुआ है।
अब जब जब तक आप उनके उस कर्मों से मुक्ति नहीं पाते हैं, तब तक आपका एक एनर्जेटिक रिकॉन्सिलेशन या फिर आपकी मैरिज नहीं हो पाएगी या आपकी ज़िंदगी में आपका डिवाइन पार्टनर नहीं हो पाएगा। क्योंकि ये एक कर्मा है, उनका दर्द है जिसे हम ट्रांस जनरेशन ट्रॉमा कहते हैं, या फिर एक इनहेरिटेंस कर्स है। इस इस, इस कर्स के अंदर जो आपकी फ़ीमेल एंसेस्टर्स हैं उनकी तरफ से आया हुआ है कि उन्हें अपनी ज़िंदगी में कभी भी अपने पति से प्यार नहीं मिला, खुशी नहीं मिली। अब वो खुशी आपको भी ना मिले, आपको भी कभी कोई ऐसा पति या फिर पत्नी ना मिले जो आपकी आत्मा को संतुष्ट कर पाए। अगर उन्हें नहीं मिला तो आपको भी ना मिले। तो ये श्राप है जो आपके अंदर आया हुआ है। सो, ये एक एंसेस्टर कर्मा का मैसेज है। इसे तोड़ने के लिए आपको एक डीप लेवल के चक्रास, जैसे कि इस कार्ड के अंदर आया हुआ है, सात चक्र आपको बने हुए दिख रहे हैं, अश्वगंधा दिख रहा है, सूर्य और चंद्र दिख रहे हैं। सो, यहाँ पे आपको अपने सातों चक्रों को जागृत करना, अलाइन करना है, तब आपकी जो एंसेस्टर चेन है, जो फीमेल एंसेस्टर्स की तरफ है, वो ख़त्म होगी। सो, ये आपके लिए मैसेज है जिन्होंने ऑप्शन नंबर टू को चुना है, सॉरी ऑप्शन नंबर फर्स्ट को चुना है, सॉरी। सो, ये थी आपकी रीडिंग। अगर आपको पसंद आई है तो आप मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें और प्राइवेट रीडिंग के लिए मुझे ईमेल कर सकते हैं। Thank you for watching. आप देखते हैं जिन्होंने ऑप्शन नंबर टू को चुना है, यानी कि राहु केतु को चुना है, आपके एंसेस्टर कर्मास क्या हैं, वो आपसे क्या कहने की कोशिश कर रहे हैं। सो, जिन्होंने राहु केतु को चुना है उनके लिए जो कार्ड आया हुआ है वो है इमोशनल इम्बैलेंस का कार्ड आया है, यानी कि यार्डले का कार्ड आया है। सो, यहाँ पर जैसे कि आप इसकी गर्दन को देख रहे हैं, बहुत ज़्यादा टेढ़ी मेढ़ी सी है। सो, यहाँ पे आपके जो एंसेस्टर्स हैं उन्होंने बहुत तरीके के टेढ़े मेढ़े काम अपनी ज़िंदगी में करे हुए हैं जिनके बारे में आपको कुछ भी नहीं पता है। और ये जो एंसेस्टर्स हैं वो मेल एंसेस्टर्स की ज़्यादा हैं, यानी कि ये एक ऐसा कर्मा है जिसके अंदर किसी को इमोशनली मैनिपुलेट करके उससे कोई चीज़ चुराई गई या छीनी गई है, यानी कि उससे उसकी ज़मीन छीनी गई है या उससे उसकी प्रॉपर्टी छीनी गई है या उससे उसकी पत्नी को छीन लिया गया है। तो इस तरीके के टेढ़े मेढ़े काम करे हैं, बहुत तरीके के लाइक डॉक्यूमेंट्स के थ्रू फ्रॉड्स करे हैं। और ये आपके दादा या आप के पहले के पंद्रह जो जनरेशन्स के लोग हैं उनकी तरफ से कर्मा है। सो, उनके इन कर्मों का जो फल है वो आपके ऊपर आया हुआ है, यानी कि आप उसका इफ़ेक्ट भुगतेंगे। उन्होंने इस तरीके के कर्म करे हैं जो आपके ऊपर आए हुए हैं, उनका इफ़ेक्ट आपको मिलेगा। और इस इफ़ेक्ट की वजह से आप जो आपकी जो थर्ड आई है वो पूरी तरीके से एक्टिवेट नहीं हो पाएगी और आपकी जो आत्मा है वो बंद रही है इस प्लेन के अंदर उनके कर्मास की वजह से।
इस तरीके के कर्म उन्होंने किए हुए हैं। तो यहाँ पे आपके लिए जो कार्ड है वो एक एलिवेशन और गेनिंग द विजडम का कार्ड आया हुआ है कि आपको अपनी ज़िंदगी में एक नई दिशा की तरफ चलना है। जिसने भी लाइक ये वाली रीडिंग ली है तो आपको ली है, उनके लिए ये है कि आपको एक नए पोर्टल की तरफ जाना है, यानी कि अपने लाइक बायोलॉजिकल जो भी आपकी ट्रेडिशनल फैमिली का जो काम है या जो भी उनका कल्चर है उसे छोड़कर एक नए दरवाजे की तरफ आगे की तरफ बढ़ना है। उनके ट्रेडिशन, उनके कल्चर, उनके बिलीफ सिस्टम को छोड़ना है और आगे की तरफ बढ़ना है। सेम बेस आप में से बहुत से लोगों के जो फैमिली है वो काफ़ी ज़्यादा लाइक डिस्ट्रक्टिव फैमिली की एनर्जी ज़्यादा है। एक ऐसी डिस्ट्रक्टिव फैमिली जो इमोशनली बहुत मैनिपुलेटिंग होगी और जिसके इमोशनल मैनिपुलेशन करने की आपको अपनी लाइफ में कोशिश करी जाएगी और आपको आपके सोल पथ से भटकाने की कोशिश की जाएगी कि आपके फैमिली मेम्बर आपके सामने लाइक रोएंगे, बोलेंगे कि हमारी खुशी के लिए ये कर लो, हमारी खुशी के लिए वो कर लो, लेकिन आपको करना नहीं है, आपको वही करना है जो आपकी अंदर की आवाज़ आपसे करने के लिए बोल रही है, आपकी आत्मा आपसे करने के लिए बोल रही है। क्योंकि आपके जो एंसेस्टर्स हैं उनके काफ़ी ज़्यादा लाइक टेढ़े मेढ़े कर्म है कि उन्होंने चोरी करी है, धोखा करा है, फ्रॉड करा है, किसी से ज़मीन हड़पी है और वो सारे कर्म आपके ऊपर आए हुए हैं, उनका असर आपके ऊपर पड़ेगा और उनके असर की वजह से ही आप अपने करियर में बार बार डाइवर्ट होंगे, आपको करियर में सक्सेस नहीं मिलेगी या फिर पैसे नहीं मिलेंगे या जितनी आप मेहनत कर रहे हैं उतना आपको रिज़ल्ट नहीं मिलेगा। फॉर एग्ज़ाम्पल किसी ने आपने बहुत अच्छा एग्ज़ाम दिया है लेकिन उतने अच्छे आपके मार्क्स नहीं आएंगे, बहुत मेहनत करी है लेकिन उतनी अच्छी पेमेंट नहीं आएगी, क्योंकि उनका ये कर्मा आपके ऊपर आया हुआ है। तो इस कर्मा को तोड़ने के लिए आपको इमोशनल मैनिपुलेशन से बचना होगा और एक बार फिर से अपनी थर्ड आई पे फोकस करना पड़ेगा, ध्यान लगाना पड़ेगा, तब आप इनके कर्मास को ख़त्म कर पाएंगे। सो, ये थी आपकी रीडिंग जिन्होंने ऑप्शन नंबर टू को चुना है। अगर आपको मेरी रीडिंग पसंद आई है तो आप मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। Thank you for watching. अब देखते हैं जिन्होंने ऑप्शन नंबर थ्री को चुना है, यानी कि सिक्सटी नाइन को चुना है, आपके एंसेस्टर कर्मास और मैसेजेस क्या हैं आपके लिए। तो जिन्होंने सिक्सटी नाइन को चुना है, आपके जो एंसेस्टर कर्मास हैं वो काफ़ी ज़्यादा लाइक डिटेल में है। यहाँ पर एक आकाशिक रिकॉर्ड का कार्ड आया हुआ है। बेसिकली ये आकाशिक रिकॉर्ड की लाइब्रेरी है फिफ्टीन डायमेंशन की, और यहाँ पर बेसिकली एक कुंडलिनी का सिम-, सिंबल है, बहुत ही बड़ा कुंडलिनी का सिंबल है। सो, यहाँ पर आपके जो एंसेस्टर्स कर्मा है वो कुछ इस तरीके के हैं कि लाइक लेमन बल्ब। तो आपके जो एंसेस्टर्स हैं उन्होंने किसी तरीके के किसी गुरु का अपमान किया है अपने लिए, अपनी ज़िंदगी में, किसी स्पिरिचुअल पर्सन का, किसी गुरु का अपमान किया है या फिर किसी दैवीय स्त्री का अपमान किया है अपनी ज़िंदगी में। तो किसी गुरु के अपमान में या किसी दैवीय स्त्री के अपमान करने की वजह से आपके ऊपर कर्स आया हुआ है कि आप बेसिकली किसी तरीके की स्पिरिचुअल प्रोग्रेस से में आगे बढ़ने में आपको बहुत दिक्कत आएगी। लाइक आप स्पिरिचुअल प्रोग्रेस में अध्यात्म की तरफ जब आगे बढ़ेंगे तो आपको उसमें बहुत ही ज़्यादा दिक्कतों का सामना करना पड़ेगा। या फिर आपकी जो लव लाइफ है, क्योंकि यहाँ पे लाइक दो सिंबल्स हैं, तो आपका एक डिवाइन पार्टनर है जो आपका सोलमेट हो सकता है, ट्विन फ्लेम हो सकता है, उसके साथ एक यूनियन करने में या उससे शादी करने में बहुत दिक्कतें आएंगी, क्योंकि आपके जो एंसेस्टर्स हैं उन्होंने किसी दैवीय स्त्री या फिर किसी गुरु का अपमान किया हुआ है। और इसे को बदलने या फिर तोड़ने के लिए आपको बहुत ही ज़्यादा लाइक डिसिप्लिन में रहना होगा, हद से ज़्यादा डिसिप्लिन में रहना, एक डिसिप्लिन स्पिरिचुअल प्रैक्टिस करनी होगी, तब ये वाले कर्म ख़त्म होंगे। तो इस जन्म में आपको उन्हीं के कर्मों को सुधारने के लिए वैसी गलतियां बिल्कुल भी नहीं करनी है कि आप किसी का अपमान कर दो, किसी स्त्री का या फिर किसी गुरु का, कुछ भी हो जाए आपको उनका अपमान नहीं करना है, वरना आप उन्हीं की तरह उसी साइकिल के अंदर फंस जाएंगे। और उनकी इस कर्म को बदलने के लिए आपको बहुत ज़्यादा डिसिप्लिन स्पिरिचुअल प्रैक्टिस करनी होगी। सो ये थी मेरी आज की रीडिंग एंसेस्टर कर्मा और मैसेज के ऊपर। अगर आपको मेरी रीडिंग पसंद आई है तो आप मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करें और प्राइवेट रीडिंग के लिए मुझे ईमेल कर सकते हैं। Thank you for watching.